Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे murmura laddu. ये murmura laddu आपने ज़रूर बाज़ार से ख़रीद के ज़रूर खाए होंगे, बचपन में आपने इसे ज़रूर ट्राई किया होगा। भाई हमने तो बचपन में ये वाले लड्डू बहुत खाए हैं बाज़ार से ख़रीद के। इस बार घर पे बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनेंगे। और फ्रेंड्स यकीन मानिए इतने टेस्टी बनेंगे कि आप इसे बार-बार बना के खाना पसंद करेंगे। और इन्हें बनाना इतना आसान है फ्रेंड्स कि यकीन मानिए बच्चे भी इसे बना सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से बन के फटाफट से तैयार हो जाते हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह से रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके। murmura laddu banane के लिए मैंने एक बड़ा सा बाउल भर के मुरमुरा ले लिए हैं। फ्रेंड्स एक चीज़ और, ये जो मुरमुरे हैं हमारे यहाँ दिवाली पे प्रसाद के रूप में आते हैं, तो फिर जो बच जाते हैं उससे हम भेलपूरी और इस तरह से murmura laddu बना के खाया करते हैं। आपके यहाँ क्या करते हैं कमेंट कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। यहाँ दिवाली पे मुरमुरे प्रसाद के रूप में आते हैं या नहीं वो भी कमेंट कीजिएगा। तो मुरमुरा एक बाउल लेके आपको कढ़ाई में डाल के अच्छे से dry rost कर लेना है, तब तक कि ये हाथ से इस तरह से फूटना ना शुरू हो जाए। और फिर इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल के ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा। अच्छे से dry rost हो चुके हैं तो मैं इसे निकाल रही हूँ इस तरह से। और अब इसी तरह से इस कढ़ाई को वापस गैस पे रखिएगा और इसमें डालना है गुड़। गुड़ मैंने छोटे-छोटे पीसेस में करके तोड़ लिया है, तो एक से डेढ़ बाउल मैंने गुड़ लिया है और आधा बाउल पानी डाल देना है। इसमें पानी डाल के अच्छे से इसे मेल्ट होने देना है और जब तक कि इसमें अच्छे से बबल्स ना बनने लगे तब तक हमें इसे मेल्ट करके अच्छे से पका लेना है, ताकि ये जब हम इससे लड्डू बनाएं तो बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आए। और मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें चीनी भी डाल दी है, चीनी से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब आप इसे पकाते हुए अच्छे से इसमें बबल बनने दें। इस तरह से जब ये पकने लगे और इसमें बबल्स बनने लगे तब आपको इसमें जो, जो हमने मुरमुरा सेक के रखे हैं वो इसमें डाल देने हैं। तो मुरमुरा अब इसमें बबल्स बनते समय तुरंत ही डाल दें और फिर अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर दें। लगातार हाथों से इस तरह से इसे चलाते हुए मिक्स करें और गैस की फ्लेम इस स्टेज पे आप बंद कर दें। फटाफट से अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये जो चाशनी है, गुड़ जो मेल्ट हुआ है वो अच्छे से इसके अंदर घुल मिल जाए। तब इस तरह से जब ये घुल मिल जाए तब गैस की फ्लेम ऑफ करके आप इसे कढ़ाई को नीचे रखें, एक बड़ा चम्मच घी डाल दें। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करें और फिर हाथों पे हल्का हल्का इस तरह से पानी लगाते हुए इसके लड्डू बांध दें। पानी लगा के आप लड्डू बांधेंगे तो आसानी से बन जाएंगे, हाथों पे बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। हाथ पे थोड़ा पानी लगाए और इस तरह से आप इसे बांध लें। अब फ्रेंड्स हल्का जब ये गर्म रहे तभी आपको लड्डू बांधने हैं। जब ये लड्डू अच्छे से बनेंगे, ठंडा होने के बाद नहीं बनेंगे। हल्का जब आपका हाथ इसे अच्छे से सहन कर पाए इसकी गर्माहट, तभी आप बांधना शुरू कर दें।
अब आप देख सकते हैं बहुत सारे laddu बन के तैयार हो चुके हैं। छोटे बड़े जैसे बांधना पसंद हो वैसे बांध सकते हैं और इस स्टेज पे आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। और आप अगर ऐसे ही सिंपल मेरे जैसे बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनेंगे। सिंपल टेस्ट इसका बहुत अच्छा लगता है, चाहे तो ड्राई फ्रूट डाले चाहे तो नहीं डाले। अब आपको ये murmura laddu कैसे लगे कमेंट करके बताइएगा और आप भी बना के इसे इंजॉय कीजिएगा। Thank you so much friends.